नमस्कार दोस्तों, sanskar ki baatein चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारी वीडियो का विषय रहेगा vaisakh maas में mangalwar को shree ram katha का श्रवण। दोस्तों, ये कथा यदि आप सुनोगे तो आपको पता लगेगा कि ये कथा आप पहली बार सुन रहे हो। दोस्तों, ये कथा इतनी पुण्यदायिनी है और अपार धन संपत्ति देने वाली है। दोस्तों, जब आप इस कथा को सुनेंगे तो कथा सुनने से आपको मालूम होगा कि सचमुच इस कथा के सुनने से लक्ष्मी जी की अपार कृपा होती है। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बोलो shree ram भगवान की जय, सीता माता की जय। भगवान shree ram, लक्ष्मण और सीता जी पिता दशरथ जी की आज्ञा पालन करने के लिए वनवास चले। रास्ते में सारे तीर्थ गंगा, यमुना, गोमती में उन्होंने तर्पण किया। वन में फल फूल कंद मूल खाकर जीवन यापन किया। एक दिन राम जी की आज्ञा से लक्ष्मण जी कंद मूल तोड़ कर लाए और सीता जी के आगे रख दिए। सीता जी ने उनकी चार पत्तल बनाई। लक्ष्मण जी पूछने लगे, माता जी आप चार पत्तल किस लिए बना रही हैं? माता जी बोली, एक पत्तल राम जी की, एक पत्तल लक्ष्मण जी की, एक पत्तल गौ माता की और एक पत्तल सीता जी की। राम और लक्ष्मण जी ने अपनी अपनी पत्तलें उठा ली और एक गौ माता के आगे रख दी। सीता जी ने अपनी पत्तल नहीं उठाई और ना ही गौ माता ने। राम जी ने सीता जी से पूछा कि आपने फलाहार क्यों नहीं किया? तब सीता जी ने कहा, मेरा तो ram katha कहने का नियम है। ram katha कहने से पहले मैं फलाहार नहीं करूंगी। तब राम जी ने कहा कि ram katha मुझे सुनाओ। सीता जी बोली, आप तो हमारे पति देव हो, आपको ram katha कैसे सुनाऊं? लक्ष्मण जी बोले, माता जी ram katha मुझे सुनाओ। सीता जी बोली, आप तो शादीशुदा देवर हो, औरतों की बातें औरतें ही जाने। तब लक्ष्मण जी विचारने लगे कि वन में औरतें कहाँ से आएंगी। तब लक्ष्मण जी ने धरती पर माया नगरी बसा दी। उस नगरी में सभी चीजें जैसे कि महल, मालिया, बर्तन, कपड़ा, काम करने की सभी चीजें सोने की थी। उस नगरी का नाम सोने की नगरी रख दिया।
इस सोने की नगरी में आदमी और औरतें दोनों को काफी गर्व था। कोई भी व्यक्ति गरीब नहीं था। राजा से लेकर भंगी तक गर्व में पागल थे। सीता जी कुएं पर गई। वहां पनिहारियां पानी भरने आई। उनका मटका, झालर और इडनी तीनों सोने की थी। सीता जी कुएं पर बैठी औरतों से राम राम बोली, पर किसी भी औरत ने राम राम का जवाब नहीं दिया, क्योंकि वे तो सभी गर्व में डूबी हुई थी। थोड़ी देर में एक दाबड़ी आई और सीता जी ने उसे भी राम राम की और बोली, आप हमारी ram katha सुन लो। दाबड़ी बोली, आपकी ram katha मैं नहीं सुनती, मैं तो अपने घर को जा रही हूँ। सीता जी बोली, मेरे राम लक्ष्मण भूखे हैं। दाबड़ी बोली, कौन से राम लक्ष्मण, मैं तो घर को जाती हूँ, मुझे तो मेरी माँ बुला रही है। इतना कहकर दाबड़ी अपने घर को चली। सीता जी को गुस्सा आया, पूरी सोने की नगरी पीतल की हो गई। माँ ने पूछा, पूरा जेवर, मटका, इडनी सब खोटा कहाँ से कर लाई? दाबड़ी ने कहा, मुझे तो पता नहीं, मैं तो जो पहनी हुई थी वही ले आई हूँ। पर कुएं पर एक सुंदर सी तपस्विनी बैठी हुई थी, उसने कहा कि मेरी ram katha सुनो, पर मैंने ना कर दी, जिससे उसने कुछ टोटका कर दिया हो तो मुझे नहीं मालूम। माँ बोली, जाओ उसकी ram katha सुन आओ, वो तपस्विनी नहीं है, वो तो सीता जी हैं। वापस जाओ, अपने घर में रिद्धि सिद्धि हो जाएगी। अपनी तो पूरी नगरी ही पीतल की हो गई। दाबड़ी बोली, मैं तो वापस नहीं जाती। इतने में बेटे की बहू आई। उसने कहा, आपकी आज्ञा हो तो सीता जी का दर्शन कर आऊं, ram katha सुन आऊं। सासू बोली, जा बेटी, सीता जी की ram katha सुन आ, गहना कपड़ा सब पीतल का ही पहन जा। बहू कुएं पर जाकर बैठ गई। खाली मटका पानी से भरे और फिर खाली करे। यह देख सीता जी बोली, आपके घर में कोई काम नहीं है? बहू बोली, माता जी मैं तो सब कार्य निपटा कर आई हूँ। तब सीता जी बोली, तूने मुझे माता जी कहा, यह सुन मेरा मन खुशी से हर्षित हो रहा है। अगर समय हो तो मेरी ram katha सुन लो। बहू बोली, माता जी आप ram katha सुनाओ, आपकी ram katha सुनकर ही घर को जाऊंगी। चंदन चौकी मोतियों का हार, ram katha हमारे गले का हार। राम ध्याऊं राम मनाऊं, राम कहे तो परदेस जाऊं। सीता जी ने कहा, तूने मेरी इज्जत रखी, भगवान तुम्हारी इज्जत रखेंगे। हमारी मृत्यु लोक में तूने सहायता की, तुम्हारी भगवान स्वर्ग लोक में सहायता करेंगे। सीता जी ने ram katha सुनानी शुरू की। बहू ram katha सुनने लगी।
आओ राम बैठो राम, जल भर झारी लाई राम, किंकर की दातुन लाई राम, ठंडा जल भर लाई राम, सब परिवार पधारो राम, झुगला टोपी पहनो राम, कड़ा किलंगी पहनो राम, मक्खन मिश्री लाई राम, मक्खन मिश्री खाओ राम, स्वर्ण सिंहासन लाई राम, सर्व सिंहासन विराजो राम, झालर टिकोरा लाई राम, झालर टिकोरा बजाऊं राम, शंख ध्वनि लाई राम, झुक झुक पांव लागू राम, निरखता रोमन मोहे राम, शरण अपनी ले लो राम, दूध कटोरा लाई राम, सीता चरण दबाए राम, सुखवर सेज सो राम, झालर पंखा ढोलो राम, हमें राम तुम्हें राम। रोम रोम में बसो shri ram, घट घट में विराजो राम, मुख में तुलसी बोलो राम, खाली बैठे क्या काम। जब बोलो जय राम ही राम, बोलो पंछी राम ही राम, पूरन होए सब काम। मेवा चिरंजी लाई राम, रुच रुच भोग लगाओ राम, खट्टा मीठा चखो राम, चरखा परखो लाई राम, चरखा परखा चखो राम, सो भाए सो ले लो राम, मन में धोखा रखना ना राम। ram katha पूरन हुई। तब सीता जी बोली, आपने हमारी ram katha सुनी, हमारी सहायता की, आपने हमारे भूखे राम लक्ष्मण को खाना खिलवाया, भगवान आपको सातों स्वर्ग का सुख देगा। सीता माता का आशीर्वाद ले बहू अपने घर जाने लगी। सीता जी ने अपने गले का हार उतारकर बहू को पहना दिया। बहू अपने घर सासू जी को बोली कि मेरा मटका सिर से उतारो। सासू जी बोली, ए बेटी, हीरा पन्ना का गहना, कपड़ा और मटका, सिर का झालर, इडनी हीरा से झिलमिला रही है, ये सब चीजें तू कहाँ से लाई? राजा जी सुनेंगे तो दंड देंगे। बहू बोली, मैं तो सीता जी से उनकी ram katha सुनकर आ रही हूँ, उनकी कृपा से सभी हुआ है। सास बोली, ठीक है, रोज तुम ram katha सुन आया करो। बहू रोज सीता जी के पास ram katha सुनने जाने लगी। सुनते सुनते वर्ष गुजर गया। तब बहू ने कहा, माता जी कहानी का उद्यापन बताओ। माता जी बोली, सात लड्डू एक नारियल लेना, फिर उनका सात भाग करना, एक भाग मंदिर में चढ़ाना, मंदिर बनाने का जितना फल मिलेगा, एक भाग तालाब में चढ़ाने से तालाब खुदवाने जितना धर्म होगा, एक भाग भागवत पर चढ़ाने से भागवत सुनने का फल मिलेगा, एक भाग तुलसी पर चढ़ाने से तुलसी की शादी करने जितना फल मिलेगा, एक भाग कुंवारी कन्या को देने से कन्या दान करने का फल मिलेगा, एक भाग ब्राह्मण को देने से ब्राह्मण को खाना खिलाने जितना फल मिलेगा। एक भाग सूर्य भगवान को चढ़ाने से तैतीस करोड़ देवी देवता भोग लगाने जितना फल मिलेगा। बहुत जल्दी जल्दी घर गई, सात लड्डू एक नारियल लाई, उसका सात बराबर भाग किया। एक भाग मंदिर में, एक भाग तालाब में, एक भाग भागवत में, एक तुलसी में, एक कन्या को, एक ब्राह्मण को, एक सूर्य भगवान को चढ़ाया। सूर्य भगवान को चढ़ाने से तैतीस करोड़ देवी देवताओं ने भोग लगा लिया। अब बहू फिर सीता जी के पास आई और बोली, माता जी मैंने सबों का उद्यापन कर दिया। सीता जी बोली, अच्छा बहू अब बैठ जाओ, सात दिनों बाद बैकुंठ धाम से विमान आएगा। सो सात दिनों के बाद ही बैकुंठ धाम से विमान रिमझिम रिमझिम करता आया। बहू बोली, सासू जी विमान आया, आप भी चलो। सासू जी बोली, ए बहू मैं अकेली कैसे जाऊं, अपने ससुर जी को ले लो, माता पिता को ले लो, भाई बंधु कुटुंब कबीले को ले लो, अड़ोसी पड़ोसी को ले लो। बहू ने सबको विमान में बिठा लिया। विमान फिर भी खाली रहा। इतने में ननद आई, बोली, भाभी जी मुझे भी विमान में बिठा लो। माता जी ने देखा विमान में जगह ही नहीं है। बहू सीता जी को बोली, माता जी हमारी ननद रानी को भी बिठा लो। सीता जी बोली, आपकी ननद घमंड से भरी हुई है, हमारा विमान कच्चे धागे से बना है, यह टूट जाएगा। ननद बोली, भाभी जी मैं यहाँ अकेली रहूंगी तो सांप बिच्छू खा जाएंगे। भाभी जी बोली, आपकी करनी आप ही भोगो, हम अपनी करनी से सीता जी के साथ जा रहे हैं। इतने में बहू अपने पति देव के साथ विमान में विराजमान हो गई। यह देख नगर के सभी लोग इकट्ठे हो गए और पूछने लगे, बहू आपने ऐसा कौन से धर्म का कार्य किया जो सीता जी के साथ विमान में बैकुंठ धाम जा रही हो? आपने ramayan का पाठ किया या गीता जी का पाठ किया या कोई अखंड पुण्य किया जिससे कि स्वर्ग से विमान लेने आया है? बहू बोली, मैंने तो केवल सीता माता जी से ram katha सुनी, उनका उद्यापन किया। नगरी के लोग कहने लगे, बहू हमें भी ram katha सुनाओ। बहू ने सबों को ram katha सुनाई। कथा संपूर्ण होते ही पूरी नगरी सोने की हो गई। बहू बोली, जो कोई ram katha की एक सौ आठ पुस्तकें बांटेगा उनको भी उतना ही फल मिलेगा जितना बहू को मिला। सभी नगरवासियों ने राम जी की जय जयकार की। सीता जी ने सबों को विमान में बिठा लिया। विमान स्वर्ग के रास्ते चल पड़ा। स्वर्ग के सातों द्वार अपने आप खुल गए। प्रथम द्वार पर नाग देवता सामने आए। सातों द्वार पार करने के बाद विमान स्वर्ग से नीचे उतरा। तैतीस करोड़ देवी देवता बहू से पूछने लगे कि तूने ऐसा कौन सा पुण्य का कार्य किया जिससे कि स्वर्ग के सातों द्वार पार करके हमारे पास आई हो।
बहू बोली, मैंने तो सीता माता जी से ram katha सुनी, इसका उद्यापन किया। तैतीस करोड़ देवी देवता बोले, हमें भी ram katha सुनाओ। बहू ने सबको ram katha सुनाई। बहू ने कहा, राम ध्याऊं राम मनाऊं, राम कहे तो परदेश जाऊं। सभी देवी देवता सीता माता की जय जयकार करने लगे। आप सब भी मिलकर बोलो, जय shri ram katha की जय हो। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।